साल 2022 चुनावी वर्ष है और ऐसे में Himachal Pradesh में इस दौरान कई बड़े नेता जो हैं वो यहाँ पहुंच रहे हैं। भाजपा पूरी तरह से चारों संसदीय सीटों पर तैयारी जो है वो यहाँ कर रही है। केंद्रीय नेतृत्व लगातार दौरे यहाँ पर कर रहे हैं। इसी बीच प्रधानमंत्री Narendra Modi का दौरा भी 31 मई को शिमला में प्रस्तावित है और उससे पहले कई तरह की मीटिंग्स की जा रही हैं, कई तरह की बैठकें की जा रही हैं। ज्यादा बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं Himachal Pradesh भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष Suresh Kashyap. कश्यप साहब, किस तरह की तैयारियां चल रही हैं इस समय?
आ, सबसे पहले तो माननीय मोदी जी का कार्यक्रम, आठ वर्ष का उपलब्धियों भरा कार्यकाल और ऐसे समय में Himachal Pradesh में माननीय मोदी जी का आना, शिमला के जो ऐतिहासिक शहर और ऐतिहासिक रिज मैदान, वहां से देश भर की जनता को संबोधित करना, मैं समझता हूं हमारे लिए बहुत गर्व का विषय है, Himachal Pradesh के लिए खुशी का अवसर है। माननीय मोदी जी इकतीस तारीख को शिमला आ रहे हैं और यहाँ एक भव्य कार्यक्रम भारतीय जनता पार्टी आयोजित कर रही है। वैसे सरकारी कार्यक्रम है, लेकिन ऐसे समय में माननीय मोदी जी जहां प्रदेश की जनता को संबोधित करेंगे, वहीं देश भर के लगभग 17 लाख से 20 लाख लोगों को भी वर्चुअल माध्यम से संबोधित करेंगे। वो जो विभिन्न योजनाओं के लाभार्थी हैं उनके साथ संवाद करेंगे। और मैं समझता हूं कि माननीय मोदी जी का Himachal Pradesh में आना और आठ वर्ष के कार्यकाल पूर्ण होने के ऊपर और विशेष रूप से चुनावी वर्ष में मैं समझता हूं हमारे लिए सौभाग्य की बात है।
लेकिन इसके साथ साथ त्रिदेव सम्मेलन जो है वो होने जा रहा है, क्योंकि चुनावी वर्ष है, ऐसे में तैयारियां जो है वो की जा रही हैं। क्या क्या कार्यक्रम है? स्मृति ईरानी हिमाचल आ रही हैं, देख रहे हैं कुछ कार्यकर्ताओं में जोश उत्साह।
भारतीय जनता पार्टी चुनाव के दृष्टिगत विभिन्न सम्मेलन, विभिन्न रैलियों का आयोजन कर रहे हैं और उसी कड़ी में आ, कल हमारा जो कांगड़ा चंबा संसदीय क्षेत्र है उसका त्रिदेव सम्मेलन है और हमारी केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी जी उसमें मुख्य वक्ता, मुख्य अतिथि के रूप में शिरकत करेंगी। और पार्टी ने चारों संसदीय क्षेत्रों में संसदीय क्षेत्रवार त्रिदेव सम्मेलन करने का निर्णय लिया है। और आज जैसा कि कांगड़ा चंबा हम सबसे पहले कर रहे हैं, उसके बाद हमारे दूसरे जो संसदीय क्षेत्र हैं उसके त्रिदेव सम्मेलन हम करेंगे। इससे पहले अभी हमारे चारों संसदीय क्षेत्रों के ग्राम केंद्र प्रमुखों के प्रशिक्षण के शिविर हुए हैं। आने वाले समय में हम बहुत जल्दी पन्ना कमेटियों के सम्मेलन करने जा रहे हैं और युवा मोर्चा की एक बहुत बड़ी गर्जना रैली का जिसको नाम दिया गया है, जिसमें एक लाख युवा जो भागीदार होंगे। और हमेशा हमारा प्रदेश ने निर्णय लिया है कि माननीय मोदी जी उसमें भी हमारे मुख्य अतिथि होंगे, माननीय मोदी जी का आशीर्वाद उसमें भी हमको मिलेगा। ऐसा जो है प्रदेश भारतीय जनता पार्टी प्रयास कर रही है और आने वाले समय में बहुत सारे ऐसे कार्यक्रम जो चुनाव के दृष्टिगत हम करने जा रहे हैं। हमारा लक्ष्य यही है कि भारतीय जनता पार्टी जो है पूर्ण रूपेण चुनाव की तैयारियों के साथ आगे बढ़ते हुए जो लक्ष्य मिशन रिपीट का हमारा है उसको कामयाब कर सकें।
मिशन रिपीट के लक्ष्य की आप बात कह रहे हैं, लेकिन प्रधानमंत्री Narendra Modi का जो दौरा है, शिमला के रिज मैदान पर यह कार्यक्रम जो है आयोजित करना है। विपक्षी दल जो है वो लगातार ऐतराज कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि रिज के नीचे बहुत बड़ा पानी का टैंक है, लगातार खतरा उसको बना रहता है। क्या इससे पहले ये खतरा नहीं था? क्या ये कांग्रेस के समय में नहीं था? किस तरह से देख रहे हैं आप उनके कटाक्ष को?
देखिए, कांग्रेस पार्टी को मैं समझता हूं केवल केवल जो है उनका काम इस प्रकार की बेवजह की बेबुनियाद बातें करना है। आज से पहले भी यहाँ पर जो है रैलियां होती रहीं और कोई पहली बार माननीय मोदी जी नहीं आ रहे हैं। समय समय पर विभिन्न नेता उनके समय में भी, उनके समय के प्रधानमंत्री और दूसरे उस समय भी यहाँ पर आए थे और मैं समझता हूं कि ऐसी कोई बात नहीं है। और ये तो सौभाग्य की बात है कांग्रेस पार्टी को भी इस बात के लिए, क्योंकि प्रधानमंत्री केवल भारतीय जनता पार्टी के नहीं है, देश के प्रधानमंत्री और केंद्र सरकार के आठ वर्ष पूर्ण होने पर Himachal Pradesh आ रहे हैं, तो उनको भी इस बात के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद भी करना चाहिए, उनका अभिनंदन करना चाहिए। उनको जो है इस प्रकार की राजनीति करने का प्रयास नहीं करना चाहिए।
भीड़ जुटाने के लिए क्या कर रहे हैं आप इस कार्यक्रम के दौरान?
देखिए, हमने यहाँ पचास लाख पचास हजार लोगों को लाने का जो लक्ष्य रखा है, जिसमें मुख्यतः हमारा जो शिमला संसदीय क्षेत्र है, हमारे जो संगठनात्मक जिला शिमला है, महासू है, उसके बाद सोलन जिला है, सिरमौर जिला है और इसके अलावा हमारा जो मंडी संसदीय क्षेत्र है उसका रामपुर, करसोग, आनी और सुंदरनगर विधानसभा। इसके अलावा हमारा जो हमीरपुर संसदीय क्षेत्र है उसका जो बिलासपुर और श्री नैना देवी जी, ये प्रमुखता ये मंडल हमारे जो है इन संगठनात्मक जो जिले हैं उनके लोग इस कार्यक्रम में आएंगे। इसके अलावा किन्नौर के निचार और पूर्व मंडल और अन्य हमारे कुछ जो दूसरे मंडल हैं, टोटल चौहत्तर मंडल है, इसमें छब्बीस मंडल जो है वहां से बहुतायत में लोग आएंगे, लेकिन अन्य प्रदेश के जो मंडल हैं वहां से भी कार्यकर्ता जो है इस कार्यक्रम में पहुंचने वाले हैं। और जैसा मैंने कहा कि पचास हजार का लक्ष्य हमने रखा रखा है और मैं समझता हूं कि इससे ज्यादा लोग इकतीस तारीख को माननीय मोदी जी का दीदार करने के लिए यहाँ पर आ रहे हैं।
विधानसभाओं में भी अलग अलग स्क्रीन्स जो हैं वो लगाई जाएंगी, एलईडी स्क्रीन्स लगाई जाएंगी, किस तरह से आयोजन है?
देखिए, ऐसा भी है क्योंकि माननीय मोदी जी जिला स्तर के ऊपर जो केंद्र सरकार की जो योजना है उनके लाभार्थियों के साथ संवाद भी करेंगे, तो उस दृष्टि से जो हमारे प्रशासनिक जिला है, जिला हेडक्वार्टर के ऊपर भी एलईडी स्क्रीन लगाकर वहां पर भी हमारे कार्यकर्ता और दूसरे लाभार्थी लोग बैठेंगे, जिनसे कि मोदी जी का संवाद होगा, क्योंकि देश भर के सभी जिला मुख्यालयों के ऊपर माननीय मोदी जी का संवाद का कार्यक्रम है, तो देश के कोने कोने में इस कार्यक्रम को देखा जाएगा और देश के सभी राज्यों में इस कार्यक्रम का जो है वर्चुअल माध्यम से प्रसारण भी होगा।
आपको ये लगता है क्योंकि विपक्ष एक बात लगातार कह रहा है, वो कह रहा है कि टूरिस्ट सीजन चल रहा है, दूसरी तरफ ट्रैफिक की दिक्कत अमूमन देखने के लिए मिलती है, अगर पचास हजार लोग आ जाएंगे तो भीड़ नहीं हो जाएगी, यहाँ पे ज्यादा दिक्कत नहीं हो जाएगी? आप कभी ट्रैफिक में फंसे हैं वैसे?
जी, आ, हम समझते हैं शिमला जो है पर्यटन की दृष्टि से महत्वपूर्ण शहर है और लेकिन मैं इतना अवश्य कहना चाहूंगा कि माननीय मोदी जी का हिमाचल प्रदेश में आना बहुत बड़ी बात है और हमारे लिए बहुत गर्व का विषय है। जैसे मैंने पहले भी कहा कि माननीय मोदी जी अपना आठ वर्ष पूर्ण होने का जो कार्यक्रम हिमाचल प्रदेश में कर रहे हैं, सभी लोगों को मैं तो ये कहना चाहूंगा कांग्रेस के लोगों से भी कि वो भी आए इस कार्यक्रम में, जो है उनका भी स्वागत है और इस कार्यक्रम में आकर वो भी माननीय मोदी जी का संबोधन सुने।
उनमें भी जोश और उत्साह भरने की तैयारी है?
नहीं, ऐसा नहीं मैं कहना चाहूंगा, लेकिन उनको कार्यक्रम को लेकर किसी प्रकार की टिप्पणी नहीं करनी चाहिए। उनको भी प्रधानमंत्री का स्वागत करना चाहिए, उनका अभिनंदन करना चाहिए और जो है देश के प्रधानमंत्री हिमाचल प्रदेश में आ रहे हैं, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है।
अच्छा, एक चर्चा बहुत जोरों पर चल रही है कि प्रदेश की राजधानी शिमला में जो विधायक हैं वो अब ना आए, बहुत ज्यादा दौरे यहाँ ना करें, बल्कि अपने अपने विधानसभा क्षेत्र में फोकस करें, वहीं पे कार्यक्रम करें, जनता के बीच में जाएं, जिम्मेवारियां जो है वो तय की गई। ऐसा कुछ है क्या आप?
देखिए, मैं समझता हूं क्योंकि हम इस समय चुनाव के बिल्कुल मुहाने के ऊपर खड़े हैं और सभी विधायकों को अपने अपने क्षेत्र में जो है अपने लोगों की समस्याओं को सुनना, उनके जनता के बीच में रहकर जो भी उनकी समस्या है या जो विकासात्मक गतिविधियां उन क्षेत्रों में चली हैं उनको गति देना, और उस दृष्टि से मैं समझता हूं उनको काम करना चाहिए। लेकिन ऐसा ऐसा किसी ने प्रतिबंध नहीं लगाया कि वो शिमला ना आए, लेकिन ये बात अवश्य है कि विधायकों को अपने क्षेत्र के ऊपर फोकस करना चाहिए। वैसे तो सभी विधायक अपने अपने क्षेत्रों में लगातार पिछले सवा चार वर्ष से अधिक का जो कार्यकाल हुआ है वो कार्य कर रहे हैं और वैसे भी विधायकों को हर समय जनता के बीच में ही ज्यादा से ज्यादा समय रहना चाहिए और जनता के कामों को जो है उनको पूर्ण करना चाहिए। तो मैं समझता हूँ सभी विधायकों को, हमारे जितने भी पार्टी के विधायक हैं उनको क्षेत्र की जनता के ऊपर ज्यादा फोकस करके और जनता के बीच में रहते हुए उनकी समस्याओं का निदान करते हुए जो विकासात्मक गतिविधियां हैं उनको तुरंत हम पूरा करें ताकि आने वाले समय में प्रदेश की जनता का और ज्यादा फायदा हो सके।
मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है, क्योंकि आप सांसद भी हैं शिमला संसदीय सीट से, क्या देख रहे हैं कि हिमाचल को भाजपा केंद्रीय नेतृत्व जो है पूरी तरह से फोकस में रखे हुए है? गुजरात में भी चुनाव है, यहां पर भी चुनाव है, हिमाचल को ही क्यों फोकस में रखा जा रहा है? क्या चुनौती है या बेहद आसान लग रहा है? दो वजह इसकी हो सकती हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का अभी तो दौरा है ही है, लेकिन इसके बाद भी उनके अब दौरे जो हैं वो यहाँ होंगे, चंबा में होगा, धर्मशाला में होगा, केंद्रीय जो नेतृत्व है वो लगातार अलग अलग तरीके से यहाँ पर पहले ही दौरे करते रहे हैं, जेपी नड्डा आते रहे हैं। क्या आपको आसान लग रहा है या चुनौती लग रही है, इस वजह से फोकस ज्यादा है?
देखिए, दो राज्यों में चुनाव अभी है और गुजरात में चुनाव है, दूसरा हिमाचल प्रदेश में चुनाव है।
और माननीय मोदी जी केवल Himachal Pradesh नहीं आ रहे, पूरे देश और देश भर में विभिन्न राज्यों में जा रहे हैं। अभी गुजरात का भी उनका दौरा है और उसके बाद अभी Himachal Pradesh भी आ रहे हैं। और मैं समझता हूं जो ये आने वाला चुनाव है, कोई भी चुनाव हल्के में नहीं लेना चाहिए। हर चुनाव एक चुनौती होता है और भाजपा जो है उसको हम चुनौती
नहीं, यहाँ ज्यादा चुनौती लग रही है आपको, मजबूत लग रही है कांग्रेस पार्टी की वो सत्ता में आ जाएगी, इस वजह से ज्यादा फोकस यहाँ पर किया जा रहा है, सभी मंत्री या प्रधानमंत्री और इस तरह से फोकस कर।
नहीं, मैं ऐसा नहीं समझता। मैं समझता हूं कि चुनाव हमारे लिए चुनौती है, लेकिन हमारी जो दोनों सरकारें हैं, दोनों सरकारों ने बहुत बढ़िया ढंग से काम किया है। डबल इंजन की सरकार Himachal Pradesh में है। आठ वर्ष का उपलब्धियों भरा और ऐतिहासिक कार्यकाल माननीय मोदी जी का हुआ है और जो साढ़े चार वर्ष का कार्यकाल जयराम ठाकुर जी का पूर्ण होने को है, मैं समझता हूं उपलब्धियों भरा है, कहीं पर भी कोई चिंता का विषय नहीं है। लेकिन मैं समझता हूं कि भारतीय जनता पार्टी जो है हर चुनाव को जो है मजबूती के साथ लड़ती है, हल्के में किसी चुनाव को नहीं लेती। और इस चुनाव को भी हम एक चुनौती के रूप में लेते हुए जो लक्ष्य हम निर्धारित हमने किया है कि इस बार वो मिथक को तोड़ते हुए फिर से भाजपा Himachal Pradesh में विराजमान हो, उस दृष्टि से हम आगे बढ़ रहे हैं।
Himachal को क्योंकि शिमला आ रहे हैं प्रधानमंत्री, तो बड़ी जिम्मेवारी मिल रही है कि इस पूरे कार्यक्रम को अच्छे से सफल बनाया जाए, निभाया जाए, तैयारी है पूरी?
निश्चित रूप से हम तैयारियों को लेकर लगे हैं और कई प्रकार की बैठकें हम आयोजित कर रहे हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा इस कार्यक्रम में लोगों की भी भागीदारी हो और एक अच्छा, एक सुनियोजित कार्यक्रम हमारा हो, उस दृष्टि से हम आगे बढ़ रहे हैं।
बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष Suresh Kashyap. साफ तौर पर कहना है कि चुनावों में जीत निश्चित रूप से मिलेगी, मिशन रिपीट की राह आसान बनाई जाएगी, लेकिन इसके साथ साथ प्रधानमंत्री Narendra Modi का Himachal Pradesh में जो दौरा है उसको पूरी तरह से सफल बनाने के लिए सरकार के साथ, संगठन के साथ तालमेल बिठाकर आगे बढ़ा जा रहा है। कैमरा पर्सन रोशन के साथ विकास शर्मा, Janta TV, शिमला।